गुड बार्णिंग मैं प्रिय छात्रियम छात्राओं मैं निवरे जगरी कलतरे कडमी से रवी मिस्रा बिटा ध्यान देना पिछले कुछ समय से बोर्ड में जो इस बार बच्चे हैं खासकर 11 और 12 के किरसी के छात बहुत ही जादा प्रसान है बार बार हमारे बास फोन कर रहे हैं कि सर स्कूल चलना ही राइस और हम लोगі बोर्ड की तैयारी नहीं हो पा रही है और बिटा आपको पता है कि बोर्ड की परिछा हम लोगों की लगभग 20 फरोरी के अस्पास हो नीता है या हर बरस होती तो बिटा डेट बढ़ेले गीं नहीं आपकी तो आपके पास समय बहुत कम बच्चे हैं बिटा और उस समय को देखते हुए हम प्रयास कर रहे हैं कि आप जितना भी बिसे पढ़ते हो 11 और 12 में उसकी थैयारी कराने के वो बिटा थैयारी आपकी आनलाइन प्रेटभाम पे होगी या आनलाइन आपको पढ़ाया जायागा समस्त क्लास जितने भी आप 11 अगरिकल्टर में पढ़ोगे या जो भी क्लास आप 12 अगरिकल्टर में जितने भी बिसे होते हैं और बिटा हम सब पढ़वाने की कोशिश करेंगे हमारे बास फैकल्टी बहुत ही अच्छी अच्छी है आप लोग आनलाइन पढ़ोगे तो आप लोगों पढ़क की तैयारी करेंगे 11 किर्सी का और 12 किर्सी के चात्रों के लिए सबसी खावत यह है कि आपको पता है कोविड-19 या करोना की कारण अभी फिलहाल लगता है कि कुछ दिन तक स्कूल नहीं खुलेगा अगर स्कूल नहीं खुलेगे बिटा तो आप क्लास भी नहीं जा पाओग अगर आप क्लास नहीं जाओगे तो आपकी तैयारी भी हो नहीं पाएगे तो उसके लिए सबसे अच्छा यह है बेटा कि हम लोग कोशिस करेंगे कि आनलाइन सारे स्रेबस आपके पढ़ाये जाएं और इससे आपकी वोर्ड की अच्छी से अच्छी तैयारी हो जाएगे ज्यान से समझे ना मेटा इसमें जो सबसे खास बात है पहले हम लोग देखेंगे हमारे कोर्स में क्या क्या है तो बिटा ध्यान देना जो ग्यारा एगरी कल्चर का कोर्स है उसमें हम लोग भावतिक विग्यान पढ़ते हैं बनस्पत विग्यान पढ़ते हैं गड़ित मतले ग्यारा एग्री कल्चन में या एलेवंथ एग्री कल्चन में में पाँच दिप्र इधन करते हैं ऑंत्य बग्यां का गडित का कृसिय उच्छा और कंपस्य घंज का एफ का Wochen अर Kita का करें करते हैं जिब बारा में जाते हैं तो हम लोग पढ़ते हैं रसाइन विग्यान, जंद विग्यान, पसुपालन, अर्थ सास्त्र और सस्य विग्यान भाग दो ध्यान देना बिटा ये विशें हम लोग 11 और 12 में पढ़ते हैं मैंने आप से फिर कहा कोबिट 90 के कारण हो सकता है आपको स्कूल में पढ़ने का मौका भी ना मिले बिटा ये सी सब को देखते हुए हम लोग उने फैसला लिया है कि आपके जितने भी छात्र 12 में हैं उनके ये पांचों विशें इसके साथ साथ एक विशें और होता है हिंदी कि छाओ विशें आपको अच्छे से अच्छी तैयारी कराई जाए इसके अलावा जो ग्यारा के छात्र हैं उनके ये पांच विशें भावतिक विग्यान, बनस्पत विग्यान, गड़ित, फिर्सिय अभेंतरण और सस्विग्यान पढ़ाया जाए कि बिटा सब आनलाइन पढ़ाया जाएगा, इस सारी क्लास से आपको रिकार्डड वीडियो मिलेगा, रिकार्डड लेक्चर मिलेगा, प्रत दिन मिलेगा, हर विशें का मिलेगा, आपको पढ़ने में बहुत ही ज़्यादा मजा आएगा पहले हम लोग सोच लेते बिटा, आनलाइन क्लास पढ़ने के लिए, लेकिन बिटा, आनलाइन में दिक्कत ही होगी कि जो किसी का चातर होता है, गाओं का होता है, बिटा किसान का बच्चा होता है, और कभी-कभी मालो हमने 11 व privat selbst क्लास लगाई और उस समय चातर खेते में काम करनी गया है, तो में नगर आज पनाको रिकर्ड रिकार्ड कर गया आपको दे दिया जाए, और आपके पास 24 घंते में जब भी आपको समय मिरें, तब आप अपने मुBAIL से वीडियो देख लेंगे इससे बिटा जैंए, आप कभीמן 24 गंटा जब आप फिर होंगे तब आपको वीडियो देख लेंगे जब और यह सारे वीडियो बेटा यह आपको अप्लीकेसन के माध्यम से मिलेगा ग्यारा में बेटा है तो हम लोग सिर्फ बोर्ड के तयारी कराएंगे ग्यारा में सिर्फ और सिर्फ हम लोग बोर्ड के तयारी कराएंगे बोर्ड परिछा के तयारी कराएंगे तोटल लेकिन बेटा बारा के जो छात रोंगे उनमें उनको बोर्ड की तो तैयारी करवाएंगे ही करवाएंगे साथ में बेटा हम लोग UP कैटेट, VHU, ICR की भी तैयारी करवाएंगे इससे क्या होगा जो बरहूई का छात्र होगा बेटा जब इंटर पास करता है तो उसको किसी ना किसी क्रिसी भी सुद्धाले में परवेस लेना होता है और बिटा ध्यान देना क्रिसी भी सुद्धाले में अगर लड़का परवेस लेता है तो बटा ध्यान देना बोर्ड परिछा की भी तैयारी इसको करनी होती है अच्छे से और इसके साथ साथ ये भी सब कोस्टन जो आपको UP-Catid ICR वेच्चू की ही कोस्टन आपको बताएंगे या तैयारी करहेंगे इसकी भी तैयारी आपके बोर्ट पर इच्छा के साथ साथ हो जाएगे होता क्या बेटा जो ग्यारा का छात्र होता है किसी बरगा जो बारा का किसी बरगा छात होता है ये कान पर तैयारी करने नहीं आ पाता क्योंकि अपने इसको स्कूल में पढ़ना होता है या छात्रों को अपने स्कूल में पढ़ना होता है इसलिए हम लोग online class से चालू कर रहे हैं कि आप कभी भी कहीं भी 24 घंटा कुछ भी जैसे भी आप सरच करोगे वीडियो या coaching का नाम डालके तुरंत आपको वीडियो मिल जाएगा ठिक तो ध्यान देना 11 हुई की छात्र उनको सिर्फ हो सिर्फ हम लोग board की तैयारी कराएंगे सभी भी सेव का लेकिन जो बरहुई की छात्र होंगे उनके सभी भी सेव की board की तो तैयारी होगी साथ में ICR ये चूल पीकैटट की पे तैयारी होगी जिस से 12 पास करने के बाद वो आसानी से करसी भी सुद्धाले में परभेस ले सके दूसरी खास बात बिटा अगर आज कल्कुलेट करोगे आप आज आपका 20 सितंबर है 19 सितंबर है बिटा आज आपका 19 सितंबर है और लगभग आपकी जो बोर्ड की पर इच्छा होगी बिटा वो 20 फरोरी का असपास शुरू होती आज 19 सितंबर है और लगभग आपकी बोर्ड पर इच्छा 20 फरोरी के असपास स्टार्ट होती है तो बिटा आज से अगर आप कल्कुलेड करोगे 19 से हमें कहते हैं आप 20 से कल्कुलेड करो 20 सितंबर से अगर आप देखोगे 20 फरोरी तक बिटा तो आपको 5 महीना मिलेगा तैयारी करने के लिए 20 सितंबर से लेकर 20 फरोरी तक आपको 5 महिना तयारी मिलेगा बोर्ड की और बेटा ये 5 महिना बहुत होते हैं इस 5 महिने में बोर्ड के तयारी हम लोग ऐसी करा देंगे जो आप सपनों में भी नहीं सोचे होंगे कि इतने अच्छे टीचर कैसे हमको पढ़ा रहे हैं या जो टीचर पढ़ा रहे हैं इस सारी चीजे मुझे समझ में आ रहे हैं बेटा ये जो 5 महिना होगा 5 महिना कौन सा होगा 20 सितंबर से 20 अक्टूबर का 20 अक्टूबर से 20 नॉमबर का 20 ौمبر से 20 दिसमबर का 20 दिसमबर से 20 जनौरी का और 20 जनौरी से 20 फरोरी का यह जू ब Divine पांच महीने होंगे इसमें कम से कम हम लोग तीन बार पूरा कोर्स खतम करेंगे चाहें 11 का कोर्स हो चाहे 12 का कोर्स हो Line to Line पूरी किताबे आपकी खतम कर देंगे और बेटा किताबे नहीं किताबे तो आपकी खतम ही होगी कॉर्स आपका खतम ही होगा साथ ही साथ बेटा ये याद रखना ये तो दोनों होगा है किताबे भी पुरी पढ़ा दी जाएंगी कोर्स भी पूरी पढ़ाद दिया जाएगा और इस से ची गारेंटी जरूर लेंगे कि सारी चीजे आपके दिमाग में भी चली जाएगे दिमाग भी जाने का मतलब यह है कि आप से कोई भी कुछ भी पुछेगा तो तुरंट आप उसका जबाब दोगे इतनी अच्छी मैं तैयारी करवा दूंगा मैं यह अस्वासन आपको देता हूँ क्योंकि पेटा जो हमारे पास फाइकल्टी है जब आप उन से पढ़ोगे आपको पढ़कर मज़ा आजाएगा कि वह आप कितना अच्छा पढ़ाते हैं सर और क्या अंतर है और टीचरों में या क्या अंतर है नियुरे जगली कल्टर एकडमी के टीचरों में और पेटा टीचरों में आप अंतर देखोगे जब नियुरे जगली कल्टर एकडमी के टीचर पढ़ाएंगे आपको पढ़कर बिलकुल लगेगा कि नहीं पढ़ाई का असली मायने तो पढ़ाई की असली क्वाल्टी पढ़ाई की असली गुरोता तो मुझे नियुरे जनली कल्चर एकडमी में ही मिल रही है तिक ध्यान देने बेटा इसके लिए 20 सितंबर से लेकर 25 सितंबर तक पांच दिन डेमो क्लास है या पा इस सारी क्लासे आपको यूटूब चैनल पे जाएंगे नियुरे जनली कल्चर एकडमी डालेंगे आप यूटूब चैनल पे जाएंगे नियुरे जनली कल्चर एकडमी चैनल डालेंगे बेटा जैसे यूटूब पे जाके आम नियुरे जनली कल्चर एकडमी डालोगे तो आपको ये सारे वीडियो कल से वीडियो आपके मिलने सुरू हो जाएंगे और ये आपको 20 से 25 सितंबर तक मिलेंगे आप ये बोल सकते हो कि ये बेटा 20 से 25 सितंबर तक जो समय है ये आपके मुफ्त कलासे दी जाएंगी सभी 11 के छातरों को दी जाएंगी सभी बारा के छातरों को दी जाएंगी ताकि अगर बिटा आप पांच दिन डेमो पढ़ लोगे पांच दिन फ्री पढ़ लोगे तो आप पचवे दिन इस डिसाइड कर लोगे कि जो टीचर पढ़ा रहे हैं इनसे पढ़ने लाइक है कि नहीं है और बिटा अगर आपको समझ में आ गया पांच दिन की डेमो तो आप निस्चित रूप से एडमीशन जरूर लेना और आप एडमीशन लेंगे बिटा तो निस्चित रूप से आपको सफलता जरूर मिलेगी बिटा हमों काम नहीं कर दे कि आप से हम फीस ले लें बेटा और फिर आप क्लास पढ़ो आपको समझ में ना आए फिर आप को हो कि सर जी आप मेरी फीस आपस कर दो नहीं बेटा पहले आप पाँच दिन क्लास पढ़ लो खूब अच्छे से पढ़ लो आप सभी भी सभी क्लास पढ़ लो और जब बिटा आपको पांच दिन डेमो पढ़ने के बाद आप संतुष्ट हो जाओ फिर आप एडमेसान लो और ध्यान देना बिटा ये पांच महीने का बैच है 20 सितंबर से लेकर 20 फरोरी तर ध्यान देना इसमें सबसे अधी फैदा मिलेगा 12 किरसीबर के चात रोगो 12 किरसीबर का चात पूरा का पूरा स्लेबस पढ़ेगा अपना 12 का और साथ में यूपी कैड़ड आईसेयर वेच्चू के भी तयारी कर लेगा और बिटा ध्यान देना 11 का चात रोग सिर्फो सिर्फ बोर्ड की तयारी करेगा लेकिन मैं फिर बता रहा हूँ कि हम लोग ज़्यादा फोकस करेंगे बोर्ड वेच्चा की तयारी पे और उसके बाद हम लोग थोड़ी थोड़ी कोसिस यूपी कैड़ड वेच्चू आईसेयर में भी क्यों हो जाते हैं 11 अगरिकल्चर ने क्योंकि उनकी तैयारी नहीं हो पाती है मैं ये कहता हूँ बेटा अगर जितने भी 11 के छातर हैं जितने भी 11 के छातर हैं अगर ये पांच महीना जो बचा है अगर ये तैयारी कर लें मेरे चैनल पे मेरे कोचिंग के द्वारा तो मैं ये गारिंटी जरूर लेंगा कि कोई भी बच्चा फेल नहीं होगा फेल तो आपके दिमाग से ही निकल जाएगा आप यही कहोगे कि सर अब लगता है मैं तो बहुत नंबर पाऊंगा मेरे तो परसेंट 80 से उपर जाएंगे जो कभी तुम्हारे सपनों में आ रहा था कि मैं अगरिकल्टर 11 में फेल हो जाऊंगा वो तुम सोचोगे कि नहीं सर अब तो मेरे 11 अगरिकल्टर में और अच्छे नंबर आएंगे और बेटा 12 अगरिकल्टर की जब बात करोगे तो इसमें जो रसायन वी ज्यान है इसमें लड़कों को बहुत डर लगता है काते हैं सर केमिस्ट्री बहुत कठिन है काते हैं सर रसायन वी ज्यान बहुत कठिन है बेटा कठिन कुछ नहीं होता है दुनिया में कोई चीज कठिन बनी ही नहीं बनी है, बेटा पढ़ाने वाला टीचर अच्छा होना जाई है, अगर आपको गुरू अच्छा मिल गया पढ़ाने वाला टीचर अच्छा मिल गया बेटा, तो कठिन से कठिन विसे भी आसान लगने लगता है, अगर आपका प्रपावने वाला गुरु सही नहीं है तो भींदी जैसेश बिसेशा है जो शबताय समांता है जो सबसे सहान हो और अज्ञाने के जानसाे फैल जान डूनाइक कषा क रखता और पेता पिक कुछनीzentर पूनल में हुए कंषान रही थ क्योंते नहीं में सुस्ते हैं थे द क्रत आपको किसे भी सब्जक्ट में परसान होने की जरूरत नहीं अपनी परसानिया मेरे उपर छोड़ दो मुझे सिर्फ और सिर्फ समय दो मुझे एक महिना समय चाहिए आप से मैं एक महिने में इतना आपके लिए करवा दूँगा इतना करवा दूँगा कि आप भी सोचोगे कि मेरे तो सब विसे आने लगे एगरिकल्टर के बच्च ऐसे होते हैं कि उन्हें पते नहीं होता कि हमारे कोर्स कितने हैं हमारे विसे कितने हैं मेरे लाल मैं ये जरूर आपसे वादा करूँगा कि विसे तो आपको आएगी ही आएगी साथ में आपको ये भी आजाएगा कि पूरी किताम में क्या लिखा मैंने आपसे क्या बोला पांच महीना सही समय है कम से कम तीन बार कोर्स खतम करूँगा और बेटा कोर्स नहीं खतम कोर्स तो खतम होगा ही होगा साथ में आपके दिमाग में भी 24 खंटा हर चीज रन करती होगी वो आपके ब्लड का हिस्सा हो जाएगा हर ब्लड जैसे ब्लड हम लोग के सरीर में सर्कूलेट करता है खून सर्कूलेट करता है ठीक इसी प्रकार हर बिसे तुमारे खून में सर्कूलेट कर रहेगा और तुमको कोई रात में जगा के पूछेगा कि बेटा इसका एंसर क्या होता है तुरंत आप धरले से बोलोगों इतनी तयारी हम करा देंगे बस बेटा थोड़ा मुझे आप लोगों को समय देने जरूरत है आप लोग समय दोगे तो मैं निश्चित रूप से अच्छे से अ अगर आपने पांच महीने का पूरा बैच अटेंड कर लिया अगर आपने पांच महीने का बैच अटेंड कर लिया तो आप सभी बच्चों का 75% से जो सबसे कमजोर बच्चा पढ़ने में अच्छा बच्चा है तो 85% भी पा सकता है 85% से भी उपर जा सकता है अगर पढ़न इसके बाद जोनी छात्र 11 वारा के छात्र पढ़ना जाते हैं आनलाइन जो मैं वीडियो लेक्चर दूँगा बच्चों का सभी विसे का डेली आपको मिलेगा वो बिटा बच्चे एक नंबर है 82, 99, 78, 32, 83 एक नंबर है 82, 99, 78, 83, 83 बेटा जो भी 11 और 12 के छात्र हैं जिनको तैयारी करनी है बोर्ड के जिनको तैयारी करनी है यूपी कैटेट के और यूपी कैटेट के तारीकों करेंगे जो बरहुई में है इस बाद और ये बेटा अपना रगिस्टेशन करवा लेंगे ये बिल्कुल रगिस्टेशन पेटा आपका निसुलक है इसको आपके लिए कज़ कोई पैसा देने की रूप नहीं है बस आपको क्या करना है अपने मुबाइल से वाटसब में अपना नाम लिख देना है अपना मुबाइल नमबर लिख देना है अपने स्कूल का नाम लिख देना है और अपने क्लास का नाम लिख देना है नाम अपना लिख दोगे बेटा आप किस स्कूल में पढ़ते हो वो भी भी लिख देना और आप किस क्लास में हो भी लिख देना और बेटा अपना मुबाइल नमबर लिख देना ये चार चीजे लिख के आप मुझे इसी नमबर पर वाटसब कर दोगे बेटा ये रेजिस्टेशन निसुलक है इसका कोई पैसा नहीं लगेगा ये टोटल फिरी आप कास्ट है 82-99-88-32-83-82-89-98-88-83-83 बेटा इस नमबर पर आपको रेजिस्टेशन करना होगा रेजिस्टेशन करने के लिए कोई फिस नहीं लगेगी बस सिर्फ और सिर्फ एक मैसेज आपको लिख कर भेजना जैसे हम लोग वाटसब पर चैड करते हैं एक मैसेज लिखके क्या क्या लिखना है अपने स्कूल का नाम लिखना है जहां पढ़ते हैं आपका नाम क्या है वो लिखना है आप किस क्लास में पढ़ते हैं वो लिखना है और आपका मोबाइल नमबर क्या है यह रेजिस्टेशन के आप इस नमबर पर मैसेज हमें कर दोगे यह बेटा कोई पैसा देने जरूरत नहीं है क्या क्या भेजना नाम मुबाइल नंबर अपने स्कूल का नाम और बेटा आप किस क्लास में पढ़ते को जो यह तो पिटर रेइस्टेशन की बात होगी इसमें आपको कोई चार्ज कोई फीस नहीं लगेगी और बेटा मैंने आपसे क्या कहा आप एडमिशन तर लेना जब आप पांच दिन 20 से 25 सितंबर तक आनलाइन क्लास से पढ़ लेना 20 से 25 सितंबर तक आनलाइन क्लास आप यूटूब पे जाके सर्च करके पढ़ लेना जब आप YouTube पे नियुरे जगरी कलतरा डिकेडमी डालोगी तो आपको सारे वीडियो डेमो मिल जाएंगे, फ्री क्लासे मिल जाएंगी और बेटा पांच दिन क्लासे पढ़ लेना, कल से आपको वीडियो मिलने लेगेंगी और अगर आपको समझ में आए तो बेटा आप एडम लेने की ज़रुवत नहीं है, इसका मतलब 20 से 25 से सारी कलासे निस्रुख होंगी, 20 से 25 जो कलासे होंगी, ये सब निस्रुख होंगी, इसके लिए कोई पैसा देने जरुवत नहीं है, लेकिन बेटा ध्यान देना, 20 से 25 तक हम लोग YouTube पे पढ़ेंगे, फिरी कलासे होंगी, YouTube पे कोचिंग का नाम सर्च करोगी, वहाँ वीडियो मिलेगा, डेमो मिलेगा, अपने माता को दिखाईए, अपने पिता को दिखाईए, अपने भाई को दिखाईए, अगर समझ में आए बेटा, तो 25 तारीक के बाद आपका अड़ेमियसान शुरू होगा, इसका मतलब ये ह कि 25 तारीक के बाद कोई लड़का बिना पैसा जमा किये नहीं पढ़ सकता, 25 तारीक के बाद कोई लड़का बिना फीस दिये जमा, जब तक कोई लड़का 25 तारीक के बाद, यह 25 तको सब को दिखाईए, लेकिन 25 तारीक से वही बच्चा पढ़ेगा बेटा, जिनकी कोचिं नहीं जमा होगी उसको पढ़ने का मौका नहीं मिलेगा इसका मतलब 25 के बाद हम लोग कैसे पढ़ेंगे थोड़ा हम लोग यह डिसकस करेंगे कि 25 को सर हम YouTube पे आपका चैनल सर्च करके आपका चैनल सस्क्राइब करके यूटूब पे जाके नियूरे जगरी कलतरे कडमी डालो होगे आपको मिलेगा चैनल सस्क्राइब कर लेना 25 तक यह लेकर 25 ढर्याओ पढ़ना है लेकिन बेटा ध्यान देना 26 तारिक के बाद हम लोग 26 तारिक के यह 25 तारिक के बाद आप अपने गूगल प्ले स्टोर पर जाना है आप अपने गूगल प्ले स्टोर के मोबाइल पर जाएंगे और वहाँ चैनल आप जब गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे बिटा वहाँ पर आप सर्च करेंगे और उसको सर्च करोगे तो आपको दो अप्लीकेशन नियुरे जगरी कलतर अकडमी का दिखाई देगा आप जब गूगल प्ले स्टोर पर नियुरे जगरी कलतर अकडमी सर्च करोगे तो उसके दो अप्लीकेशन उसके दो application आपको दिखाई देंगे बेटा ध्यान देना जो 22 MB का होगा जो 22 MB का application होगा इसी को आपको download करना है Google Play Store पर जाओगे आप New Ray जग्री कल्टर एकडमी डालोगे आपको New Ray जग्री कल्टर एकडमी का नाम का दो application दिखाई देगा ध्यान देना बेटा आपको वही application डाउनलोड करना है जो 22 MB का हो और यही 22 MB वाला यही 22 MB वाला जो New Ray जग्री कल्टर का एकडमी का application है Google Play Store पर इसी के माध्यम से गिरहौई और बरहौई छात्र को हम पढ़ाएंगे कोई भी बच्चा भीना फीस भीन नहीं पढ़ाएगा 25 तारीक के बाद 25 तारीक के बाद हम उन्हीं बच्चों को पढ़ाएंगे जिन बच्चों के फीस जमा होगे ठिक और बेटा ध्यान देना यह सिर्फ आप Google Play Store पर जाके New Ray जग्री कल्टर एकडमी सर्ज करोगे तो जो 22 MB का आएगा 22 MB का अपली किस्टन आएगा उसे आप डाउनलोड कर लेना सिर्फ उसको पेटा आगे कुछ मत करना आपको हम पासवर्ट बताएंगे जब हम आपको पासवर्ट बताएंगे जब आपको हम पासवर्ट बताएंगे तभी आप अंदर जा पाओगे बिटा अधर वाइज आप अंदर जाओगे आपको कुछ मिलेगा नहीं यहीं गूगल पेले स्टोर से निवरे जगरी कलतर एकडमी का 22 MB वाल अपलीकेशन डाउनलोड करके छोड़ देना है और बिटा जब आप फीस जमा करोगे तो मैं आपक होंगा या मैं आपको उस अपलीकेशन में जोड़ दूंगा तो बिटा उसमें सारी क्लास हैं आपको सारी बीडियो सारे पीडियम नोट्स सारे लेक्शर आपको प्रत दिन मिलते रहेंगे और कभी भी आप मोबाइल खोल कर देख सकते हैं इसका मतलब बिटा यह हुआ कि 20 से 25 तक पूरी क्लास देमो हैं पूरी क्लास फिरी है कोई पैसा नहीं लगेगा लेकिन 25 तारिक के बाद वही छादर पढ़ेंगे जो जिनकी फीज जमा होगी और ध्यान देना वो किस अपलीकेशन पर पढ़ेंगे नियुरेज अग्रिकल्टर एकटमी पढ़ेंगे किस पारिक के बार इस अपलीकेशन में सारी वीडियो पढ़ेंगे और works अपलीकेशन कि वही बच्छा पढ़ेंगा जिसके फिस दम होगी जब फासफ़ट बतायेंगे तभी बच्छा आगे बज़ा पाएगा उस application में और तभी उसको सारी वीडियो मिलेगी टिक ये बात होगे बिटा 20 से 25 फिरी पढ़ना है यूटूब पे नियूरे दिगरी कलते रिकट भी डालके ये पूरी डेमो क्लास है पांच दिन मुक्त आप पहले चक कर लो टीचर अच्छा पढ़ात होगे कि नहीं पढ़ाता है फिर आपको फीस जमा कर लें टिक अउसके बाद ध्यान देने बेटा 25 के बाद वही बच्चे पढ़ेंगे जिनके फीस जमा होगी और यूटूब पे नहीं पढ़ेंगे वो कोचिंग के application नियूरे जगरी कलतर वाले नियूरे जगरी कलतर रिक इस तारीक के बाद कोई भी लड़का वीना फीस दिये पढ़ेंगे नहीं सकता मैंने आपको पांच दिन समय दिया खूब चेक कर लो अच्छा लगे तो एड़ मिसल लेना नहीं तो कोई बात नहीं है ठीके बेटा रिश्टेशन नमबर आपको बताई दिये कब रिश्टे अगरीकल्टर की बच्चों की सबसे बड़ी समस्य होती है बेटा फीस इब तेरे गाओं के बच्चे होते हैं गरीब के बच्चे होते हैं किसान के बच्चे होते हैं जैसे मालों कि आपको ग्यारा में पांच विसे पढ़ना है बारा में छे बिसे पढ़ना है और बेटा अ हमारे कोचिंग का मैनेजमेंट ने फैसला लिया है कि सिर्फ हो सिर्फ मातर 500 रुपय महीना फीस है। हमारी कोचिंग की फीस बोर्ड पर इच्छा की है बेटा या ICR रिप्री कड़ बिये चुके नहीं है। बोर्ड पर इच्छा की 500 रुपय महीना फीस है। यह आपको मंथली देनी होगी, आनलाइन पेमेंट करना होगा, आपको मंथली देना होगा बिटा, अगर आप 11 के छात रहें, तो आप 500 में सभी भी से पढ़ेंगे, सभी का वीडियो आपको मिलेगा अपलेकेशन में, अगर आप 12 के हैं, तो इसी 500 में आपकी 12 की बोर्ड की स कुछ नहीं होता है, आठ टीचर आपको पढ़ाएंगे, मातर आपको 500 रुपया महीना देना है, यह नहीं इसका मतलब है हुआ, कि जो 5 महीना अगर आपको कोचिंग करनी हैं, तो पच्चिस सो रुपया आपका खर्चा होगा, पाथ महीन आपको पढ़नी है, अगर आप 20 स पच्चा है, तो उसको भी पूरा याद हो जाएगा, पूरा जबान पर आजाएगा, और साथे ही में साथ बिटा, उनके यूपी कैटर डाइशर भी अच्चू की बीचीजी धिरिदित तयार, हम लोग करवाते रहेंगे, यह पांच महीने में कम से कम हम लोग तीन बार कोर और से नहीं है, खिसान गरीब होता है, उसको पचीस रुपया पेमेंट करना बहुत करिंकाम हैं, तो उनके बच्चों को मात्र प्जितने विसें हैं, इस पांसों में पांच विसें उनको हर महीने पढ़ाया जाएगा, पांसों में छितने रुपया जमा है कोचिंग में, तो बेटा आपको ग्यारा के जितने भी से हैं सब का नोट्स आपको कोचिंग के नियूरेज अग्रीकल तरेकरडमी वाले अपलीकेसन पर आपको मिलता रहेगा और यह मिलेगा पांच महीना हर महीने आपको पांच पांच रुपया देना होगा एनी फीस मात्रो सिर्फ और सिर्फ पांस रुपया महीना है और अगर आप 11 में हो तो आपको 500 देना है सब इसे पढ़िए और 12 में हो तो भी आप 500 देजए सब इसे पढ़िए और चुपी थोड़ा थोड़ा आम लोग साथ में लेकर चलेंगे यह आपका बोनुस होगा कि आके जलगे आपको किसे भी सुद्धाल में प्रवेश लेना पेमेंट के लिए ध्यान देना पेमेंट आपको तो करना है पेटा यह एकाउंट रंबर है बत्तिस अठावन बासट शियालीश शासो सता सी यह एकाउंट रंबर है पेटा यह IFC कोड है यस भी आइन त्रपल जीरो अर्तिस जीरो नौ यह नाम है मेरा रवी मिस्वा यह मेरे नाम का एकाउंट है और बाइंग का नाम है इस्टेट बाइंग यह आपके सामने डिटियल लिखा है आप लोग इसका स्टेंसाट ले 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 ना बिटा अगर कोई लड़का गूग गूगल पे के लिए नंबर है 952,994,992 फिर गूगल पे के लिए लिए नंबर है 97,92,92,94 Suddenly Please kung हूँ शिर्फ हो सिर्फ पांत रुकर महिना देना है सारे दिसया आप 11 के पढ़ें पांस रुकर जमा करेंगे सारे वीश आइएपसी कोड़ है यस भी आइन थ्रिपल जीरो अरतीस जिरो नौ नेम है रवी मिस्रा बिटा और गूगल पे नंबर होगा करते हैं तो उसका स्क्रीन साथ मोवाइल से पेमिन करेंगे तो उसका स्क्रीन साथ हमको आप वाट्सब नंबर संतानवे बानवे छियानवे चावरानवे बाईस ध्यांदने बेटा आपने पांच रुपया पोचिंगे फीस जमा कर दीए फीस आपको 20 से 25 तर नहीं जमा करना है 25 के बाद जमा करना 25 से हां लेकिन 25 से वही चाथर पढ़ेंगे जिनकी फीस जमा होंगी ठीक आपको 500 रुपय का पेमिन्ट करना है आप बैंक जाके 500 जमा करेंगे तो बैंक साथ को रसीध मिलेगी आप मुबाइल से कर जमा करेंगे तो मुबाइल का स्क्रीन साथ हमें सब में हमें भेज़ दोगे जब आप हमें भेज़ दोगे तब मैं आपको पासवर्ड बताऊंगा और मैं आपको पासवर्ड बताऊंगा मैं जैसे ही पासवर्ड बताऊंगा आप अपलीकेशन में भुश जाओगे अंदर और अपलीकेशन में अंदर चले जाओगी बिट बेटा अप्लिकेशन्स डाउन ग्लेट करना है कितने एंबी वाला बाइस एंबी वाला नियुरेज अगरी कलतरे कटमी को दो अप्लिकेशन हैं यह प्लेश टूर पर मिलेंगे और जब आप फीस जमा कर दोगे बैंक से जमा करोगे परची मिलेगी फोटो केश के पेड़ दे की तैयारी का समस्या नहीं है अब बोर्ड पर इच्छा कि आपको टेंसल लेने की ज़रूर नहीं है अगर बेटा साथ सोचे हो तो पचातर मिलेगा पचातर चोचे हो तो पचासी परजेंट मिलेगा यह मेरी गारंटी है बस बेटा मुझे थोड़ा समय दो और मैं ऐसे ऐस इसे टीजर से पढ़ाऊंगा कि आपको लगेगा कि नहीं वास्चिता कितनी अच्छे पढ़ाते हैं सर ऐसे टीजर को मैंने आप तक कभी पढ़ा ही नहीं टिक तो बेटाई पेइमेंट का मैंचल मैंने बता दिया एकाउंट नंबर 32,92,64807 है आई एपसी एस बाइए इन नंबर पर आप इसके इंसाठ भेद दोगे या परजिक फोटुखित के भेद दोगे हम आपको पासवड बताएंगे तब जाकि आप अप्लीकेशन के माध्यम से पढ़ा सकते हैं लेकिन बिटा अभी 20 से 25 तक आपको कोई पैसा देनी की जरूरात नहीं है आप सिर्फ आप समझ में आजाए बिटा तब आप अधर्मिसल लेना अधर्वाइज आपको अधर्मिसल लेने की जरूरात नहीं है पहले पढ़ो समझ में आए फिर अधर्मिसल लेने की जरूरात है उसके पहले आपको अधर्मिसल लेने की जरूरात नहीं है लेकिन 25 तारीक के बाद कोई शात्र वीना फ्रीस जमा किये पढ़ है नहीं सकता क्योंकि 25 तारी के बाद सारी क्लास से अपलिकेशन से होगी नियुरेज अगरीकलतर रिकडमी वाले किस बाइस हम्री वाले जैसे आपकी बोर्ड में कोशे जाते हैं जिसमें ब्रिस्तित्रिय आते हैं लगोत्रिय आते हैं बहु भी कल्पी आते हैं बेटा जैसे कोश्चन आते हैं टैयारी उसी प्रगार्ग ही कराएंगे बोर्ड परिछा जैसा बिल्कुल जैसे कुछ कोर्षन आते हैं जिनको 3-4 पेजों लिखना होता है कुछ कोर्षन ऐसे आते हैं जिनको 1 पेज में लिखना होता है कुछ कोर्षन ऐसे होते हैं जिनको 4-2 लाइन में लिखना होता है ठीक application के माध्यम से जितनी भी चीज़ आपको पढ़ाई जाएंगी उसका आपको PDF फाइल मिल जाएगी PDF फाइल मतलब अगर आप डॉंट सुसमें नहीं लिख पाए हो तो आपको हाथ से लिखा हुआ आपको application में मिल जाएगा आपको लिखकर उसे याद कर सकते हैं ठीके बेटा जैसे वहाँ question कुछा जाता है देर घुतुरिये लग उत्रिये बिस्तुत उत्रिये बहु भी कल्पिये सारे चीज़े आपको पढ़ाई जाएंगी उसी लेबल का ही पढ़ाई जाएंगे दूसरी खास बाद आपकी board में जो किताबे लगते होंगे बेटा उसी किताब से पढ़ाया जाएगा और किसी course से नहीं पढ़ाया जाएगा लेकिन जो बारहुई की छात्र है इनको थोड़ी बहुत NCRT के बारे में भी पढ़ाया जाएगा क्योंकि इस बार UP का परिच्छा में जो कोस्टन आये थे बिटा वो कुछ कोस्टन NCRT से आ गए थे दूसरी खास बाद प्रतेख 15 तारिकों हर महीने के 15 तारिकों हर महीने के 15 तारिकों आपके जैसे बोर्ड की परिच्छा होती है वो इसे एक परिच्छा आउजित कराई जाएगी जितना कोर्स पढ़ाया गया रहेगा उसी कोर्स से हर महीने के पंदरा तारिक को एक परिछा योजित कराए जाएगी तक हमको ये पता चले कि आप कितना पढ़ते बिटा हम पढ़ा दें आप हमें फीश दे दो यहीं जिम्मेदारी मेरी नहीं खतम हो जाती आप मुझे फीश दे दो हम आपको पढ़ा दें मेरी जिम्मेदारी यहीं नहीं खतम है मेरी जिम्मेदारी यहां तक है कि मैं आपको इतना पढ़ा दू इतना पढ़ा दू कि आप सो तो गाना गाओ जो आप दिन बार पढ़ो जागो तो कोई आपसे पूछे तो आपको देर ना लगे तुरंट सारी चीज़ आपके जबान पे रखी यह मैं को असुस देता हूँ महीना दो महीना पास सारी चीज़ आपके जबान पे रखी होंगी इसका मतलब हर महीने के 15 तारीको आपको बुर्ड पर इचाज वे सा पेपर करा जाएगा जिससे आपको लगे आपके तैयारी कितनी है और जो 12 किरसी के छात्र हैं उनको हर महीने की 18 तारी को 12 किरसी के छात्र के हर महीने के 18 तारी को इनका ये बहु भी कल्पी ये पेपर कराया जाएगा और ये पेपर होगा बेटा किस लेवल का UP कैटर का ICR का वेच्चू की जो महीने के 15 तारी को लिए तो ये बोर्ड की जैसा पर इच्छा होगा जैसे बोर्ड को सिंपुशा जाता है लेकि हर महीने को 18 तारी को जितने भी छात्र होंगे इनकी एक कामार पर इच्छा ली जाएगे UP कैटर आई से भी चूगी और वहां जो चार आपसन वाले प्रसनात बताया था कि नाम, मोबाइल नंबर, स्कूल का नाम, क्लास का नाम और उसमें रजिस्ट्रेशन आपको किस नंबर पर करना था? 82, 98, 32, 83. 82, 98, 32, 83. इसमें बेटा आपका रजिस्ट्रेशन पाँच दिन चलेगा, रजिस्ट्रेशन कल से स्टार्ट होगा 20 से, 25 तक चलेगा आपको सिर्फ नाम, मोबाइल नंबर, स्कूल का नाम, और क्लास का नाम, वाट्सप कर देना है, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, इसमें कोई सुल्क देने की ज़रूआट नहीं है, और याद रखना है, इसमें दिमाग में बिल्कुर रखना है, पांस होगे, आपको और उन्हें UP-CATED BH2-ICR के त्यारी करनी है, जो बच्चे 12 पास आउट हैं, उनको ICR, UP-CATED BH2 के त्यारी करनी है, तो बिटा, आप अभी इसमन्थ आउर वेट करोगे 10 दिए, इसका मतलब अगर भारस सरकार की कोई गाइडलाइन, परदेश सरकार की कोई गाइडलाइन, को जरूरी सूचना है, जो लड़के पास आउट हैं, डेली फोन करते हैं, नया बैच के इसका कब से शुरू हो रहा है, बिटा, याद रहना, अगर आपको ICR के त्यारी करनी है, आपको बेच्चू के त्यारी करनी है, तो आपको इस महीने लगभाग आजुनीस तारिक है, आ अगर आप कोचिंग खोलने का अदेश आता है, प्रदेश सरकार का, तो बेटा, हम आपको 25 तारिक के बाद कभी भी आके बैच की घोसडा करेंगे, कितनी फीस है, आपको बताएंगे, क्या टाइमिंग होगी, और अगर बेटा, सरकार की गाइड लाइन कोचिंग खोलने के लिए नहीं आई, तो जो बराहमी के छातर पास आउट होगे हैं, उन्हें यूपी कैटर बेच्चू आइस्यार की द्यारी करनी हैं, बेटा, मैं निश्ची तरूप से उनका बैच अगले महिने में या इसी एक तारिक से आनलाइन स्टार्ट कर दूँगा, और वो बैच ब कि पुली सरकार की गाइडलाइन आई तो बेटा, हम आपको एनॉंसिमेंट करेंगे बैच का, कि बैच की टाइमिंग क्या होगी, बैच की फीज कितनी है, कब से बैच अगले सरकार की गाइडलाइन नहीं आयी, तो निश्ची तरूप से आनलाइन क्लासे, उनकी भी सभी क् क्योंकि जो बच्चे 12 पास आउट कर चुके हैं उन्हें बोर्ड पढ़ने की जरूरत नहीं है और ध्यान देना मैं इस बार इस बार कोश्चन यूपी केड़ेट में इंसे पूछा गया पेवर साइंस से पूछा गया मैं यह आपको जरूर बताना चाहूंगा कि बेटा इंस केड़ेट परिच्छा के पहले मैं निश्ची दूरूप से NCRT आपके जबान पर कर दूँगा पेवर साइंस वाली किताबे आपके जबान पर कर दूँगा ताकि फिजिस किमिस्ट्री बायो मैट कोई कोश्चन बाहर से ना आए पूरी NCRT पूरी फिजिस किमिस्ट्री ब बारा पास कर चुके हैं यह सुचना उन्षात्रों के लिए जो बारा पास कर चुके हैं जो बच्चे क्रेस बैच में कोचिंग करने आये थे या मेरे हैं आये थे या किसी भी कोचिंग में गये थे जो बच्चे क्रेस बैच में कोचिंग करने आये थे चाहिए मेरे हैं आये हो या किसी भी कोचिंग गये हो बेटा जितनी भी फीस उनकी जमा है अपनी कोचिंग का कार्ड दिखाएंगे तो जो हमारा एक वर्स ये वैच चलेगा यूपी कैटेडाइसर भी है चुकी उतनी फीसे उनकी कम कर दी जाएंगे सीधा सीधा समझना बेटा जितनी भी एक वर्स की फीस होगी मैंने फिर का ये सूचना मातर उनके लिए है जो बारा पास है जो कानपूर में तैयारी करना आने उनके लिए सोच रहे है या अगर कोचिंग नहीं स्टाफ ही तो आनलाइन पढ़ेंगे उनके लिए बिटा एक बहुत भी से सूचना है कि अगर आप कानपूर किसी भी कोचिंग में हमारे भी कोचिंग में या किसी भी कोचिंग में आपने पढ़ा है और आपने वहाँ फीस जमा की है और आपके परची या आपका आई कार्ड वहाँ का है तो बिटा कोचिंग की जितनी एक बरसी फीस होगी उसमें वो फीस माइनस कर दी जाएगे इसका मतलब मालों आप किसी कोचिंग में गए थे क्रेस बेच में आपने तीन हजार फीस दिया था तो जब आप फीस जमा करोगी हमारे कोचिंग का एक बरसी बैच का या यूपी कैड़ आईशियार का बैच का तो तीन हजार हम आपका कम कर देंगे फुल फीस में से और भीटा हम फुल फीस आपको बताएंगे जब हम बैच की घोसड़ा करेंगे कि टोल्थ वाली बैच शरी टोल्थ की बैच ने बोर्ड पर इछा जो बच्चे यूपी कैड़ बैच जो शरू होगा आईशियार का बैच शरू होगा बेच्चू का बैच शरू होगा जब मैं आपको बताऊंगा कि कब शुरू होगा आनलाइन शरू होगा कि आफलाइन शरू होगा यहां पे और बेटा कोचिंग बंद हो गई COVID-19 के कारण तो आपने जो फीस जमा की है वो आपके फीस कहीं जाने वाली नहीं है किसे भी कोचिंग में आपने जमा की है मैं अपने कोचिंग का जरूर मैं यह कहना चाहूंगा कि आप किसी भी कोचिंग से पढ़े हो अगर आप म काम कर देंगे और यह सुचना उन्हीं के लिए बेटा जो इगरीकलतर से टोइल्थ पास ओड़ हो चुके है ठीक इसका मतलब अपने कहीं भी फीस जमा की है हमारे यह जमा की है तुब मैंने कार्ट दिया आप कार्ड दिखाओगे तोटल फीस से कम कर देंगे और आप कहीं हम लोग फोकिस कर रहे हैं बोर्ड के भेज का अभी हम लोग फोकुस कर रहे हैं बोर्ड के बाइच का 11 और 12 के 11 12些 चाथर जूडे हैं क्रईश्टेसन करें वे 80891 3283 फैर और बेटा 2025 तके डेमो क्लास पड़ें यूटूब के क्लास पड़ें फिर यह आपकास्ट पड़े पास दिन और उसके बाद बेटा 26 थारीख से जब पैसा जमा कर देंगे तो यह अपली केशन के माध्यम से पढ़ेंगे तो बस एक बार आप मौका हमको दो मैं सिद्ध करके दिखाऊंगा और मैं निश्चित रूप से बोर्ड पर इच्छा में आपको अच्छा सफलता दिलाऊंगा अच्छे सफलता मकलब यह है कि अच्छे मार्क साथ आप उसमें पास होंगे उसमें कोई दोर आए नहीं दिमाग से आद निकाल देना कि कोई विसाय आता नहीं मुझे या कुछ कठिन है या मैं 11 फेल हो जाओंगा अब सारी जिम्मेदारिया मेरे उपर चोड़ दीजिए पांच दिन डेमो क्लास दीजिए वीस से पच्छीस पड़ और भीटा ध्यान देना यूपी कैड़ट आईश्यार वेच्चू के छात्र जो 12 पास आउट कर चुके हैं उनके नए वैज की आज पास की जाएगी कि आपकी क्लास से कब चलेंगे कितनी फीस होंगी और जरूरी सोचना ये थी बेटा कि जितनी फीस उनकी जमा होगी चाहें जिस कोचिंग में क्रैस बैज में जमा की होंगे आप किसे भी कोचिंग में पढ़नेंगे मुझे कोई मतलब नहीं है आप ज सभी लोगों का बहुत नुक्सान हुआ है, चाहे हम हो, चाहे आप हो, चाहे आपके फादर्स हो, चाहे आपके घरजन हो, तो वेटा, ठीक है, मैं इनी बातों के साथ अपने बातों को खतम करना चाहता हूँ, और मैं पोसिस करूँगा, कि आप जादा से जादा, जितने मेरे चात्र हैं, आज तक लगभग जितने भी मेरे चात्रों से पड़े हैं, मैं यहीं चाहूँगा, बहुत सारे बच्चों ने तो बहुत सारे बच्चों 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 तो यह खूब देखें और अगर हो सके बिटा, तो आप लोग अपने फेस्बुक पे भी इस वीडियो को डालें, या अपने यूटूब पे डालें, जैसे भी सोसल मीडिया प्रदार करना चाहें, आप यूटूब पे, सारी फेस्बुक पे डालें, आप वार्सप में डालें, व आउपट दें नहीं मिलता है लेकिन जितने ज़्यादा लोग जुड़ेंगे उतनी ज़्यादा मेरा कांफिडेंस भी बढ़ता जाएगा और मैं फिर इनी बेदन करना चाहता हो उपने समझ छाथ चात्रां को जो भी हमसे पढ़ चुके हैं आप तक और जो भी पढ़ा होगा वो मेरे बारे में जानता होगा कि सर कितना अच्छा पढ़ाते हैं कितनी में नहाथ करते हैं तो बेटा यह भी खूब सेयर करना तकि सभी लोगों तो कहोज जाए खूब फैल वो को सेयर करना वुव आट्साव भी श्टेट उस लगाना और तक यहर एगरीकलतर के छात्रो मिल जाए ठीके बेटा थैंक यू धन्यवाद